इफिस्यो पहला अध्याई एक से तेईस तक उत्पती से पहले उसमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोश हो और अपनी इच्छा के भले अभिप्राई के अनुसार हमें अपने लिए पहले से टहराया कि इशु मसी के द्वारा हम उसके लेप आलक पुत्र हो कि उसके उस अनुगर की महिमा की स्तूती हो जिसे उसने हमें उस प्रेय में सेंत मेंत दिया हमको उसने उसके लहो के द्वारा छुटकारा अर्थाद अप्रादों की शमा उसके उस अनुगर के धन के अनुसार मिला है जिसे उसने सारे ग्यान और समझ सही थम पर ब समयों के पूरे होने का ऐसा प्रबंध हो कि जो कुछ स्वर्ग में हैं और जो कुछ पृत्वी पर हैं सबकुछ वो मसी में एकत्र करें उसी में जिसमें हम भी उसी की मंसा से जो अपनी इच्छा के मत के अनुसार सब कुछ करता है पहले से टहराए जाकर मिराज बने कि हम जिन्होंने पहले से मसी पर आशा रखी थी उसकी महिमा की स्तूति के कारण हो और उसे में तुम पर भी जब तुमने सत्य का वच्चन सुना जो तुमारे उद्धार का सुसमाचार है और जिस पर तुमने विश्वास किय प्रतिया किये हुए पवित्र आत्मा की चाप लगी वह उसके मोल लिये हुओ के छुटकारे के लिए हमारी मिरास का बयान है कि उसकी महिमा की स्तूति हो इस कारण मैं भी उस विश्वास का समाचार सुनकर जो तुम लोगों में प्रभु इश्व पर है और सब पवित्र ल नहीं छोड़ता और अपनी प्रात्नाओं में तुम्हें स्मरण किया करता हूं कि हमारे प्रभु इश्व मसी का परमेश्वर जो महिमा का पिता है तुम्हें अपनी पहचान में ग्यान और प्रकाश की आत्मादे और तुम्हारे मन की आंखे जोतीर में हो कि तुम जान लो कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महीमा का धन कैसा है और उसकी सामर्त हम में जो विश्वास करते हैं कितनी महान हैं उसकी शक्ति के प्रभाव के उसकार्य के अनुसार जो उसने मसी में किया कि उसको मरे हुँ में से जिला कर स्थानों में अपनी दाइनी और सब प्रकार की प्रधानता और अधिकार और सामर्त और प्रभुता के और हर एक नाम के ऊपर जुन केवल इस लोक में पराने वाले लोक में भी लिया जाएगा बैठाया और सब कुछ उसके पाओ तले कर दिया और उसे सब वस्वों पर शिरो में टहरा कर कलीसिया को दे दिया यह उसकी देव है और उसी की परिपूर्णता है जो सब में सब कुछ पूर्ण करता है पहला इतिहास उनीस अध्याए एक से उनीस तक इसके बाद अमोनियों का राजा नाहाश मर गया और उसका पुत्र उसके सान पर राजा हुआ तब दावद ने यह सोचा हानुन के पिता नाहाश ने जो मुझ पर प्रीती दिखाई थी इसलिए मैं भ पास उसे शांती देने को आए परन्तों अमोनियों के हाकिम हानुन से कहने लगे दावद ने जो तेरे पास शांती देने वाले भेजे हैं वह क्या तेरी समझ में तेरे पिता का आदर करने के विचार से बेजे हैं क्या उसके कर्मचारी इस विचार से तेरे पास नहीं आए कि डून ढांट करे और नश्ट करे और देश का भेद ले इसलिए हानु ने दाउत के करमचारियों को पकड़ा और उनके बाल मुढवाए और आदे वस्तर अर्थात नितंब तक अटवा कर उनको जाने दिया तब कई लोगों ने जाकर दाउत को बता दिया कि उन पुरुषों के साथ कैसा बरताव किया गया अतहर उसने लोगों को उनसे मिलने के लिए भेजा क्योंकि वे पुरुष बहुत लज़ित थे और राजा ने कहा जब तक तुम्हारी दाड़ियां बन जाए तब तक यरियों में टहरे रहो और बाद को लोट आना जब अमोनियों ने देखा कि हम दाउत को घिनोने लगते हैं तब हानुन और अमोनियों ने एक हजार किकार चांदी अर्मन हरेम और अर्माका और सोबा को भेजी की रत और सवार किराय पर बुलाए इस प्रकार उन्होंने 32 जार रत औ और माका के राजा और उसकी सेना को किराय पर बुलाया और इन्होंने आकर मेदबा के सामने अपने डेरे खड़े किये अमोनी अपने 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 नगर में से इकटे होकर लड़ने को आए यह सुनकर दाउद ने यवाब और शुर्विरों की पूरी सेना को भेजा तब अम्मोनी निकले और नगर के फाटक के पास पांथी बांदी और जो राजा आये थे वे उनसे अलग मैदान में थे यह देखकर कि आगे पीछे दोनों और हमारे विरुद पांथी बांदी है युवाब ने सब बड़े बड़े इस्राइली वीरों में से कुछ को चांट कर अर अरामी मुझ पर प्रबल होने लगे तो तू मेरी सहायता करना और यदि अम्मोनी तुछ पर प्रबल होने लगे तो मैं तेरी सहायता करूंगा तो खियाओ बन और हम सब अपने लोगों और अपने परमेश्वर के नगरों के निमित पुर्शार्त करे और यहवा जैसा उसक करने को उनके सामने गए और वे उसके सामने से भागे यह देखकर कि अरामी भाग गए हैं अम्मों ने वे उसके भाई अभिशे के सामने से भाग कर नगर के भीतर गुसे तब यह आप यरुशलीन को लौट आया यह देखकर कि वे इसरालियों से हार गए हैं अरामियों ने द किया और यड़ दिन पार होकर उन पर चढ़ाई की और उनके विरुद पांथी बंदाई तब वे उसे लड़ने लगे परन्तों अरामी इसराइलियों से भागे और दाउद ने से 7000 रतियों और 40,000 प्यादों को मार डाला और शोपक सेना पति को भी मार डाला यह देखकर कि वे इसरालियों से हार गए हैं हद्रेजर के करमचारियों ने दाउत से संदी की और उसके अधिन हो गए और अरामियों ने अम्मोनियों के सायता फिर करनी न चाही पहला इतिहास 20 सद्ध्या एक से आठ तक फिर नए वर्ष के आरंब में जब राजा लोग युद्ध करने को निकला करते हैं तब योब ने भारी सेना संग ले जाकर अम्मोनियों का देश उजाड दिया और आकर रभा को घेर लिया परंत दाउद यरुशले में रह गया और योब ने आजा का मुकुट उसके सिर से उतार कर क्या देखा कि उसका तौल किकार भर सोने का है और उसमें मनी भी जड़े थे और वह दाउद के सिर पर रखा गया फिर उसे नगर से बहुत सा सामान लूट में मिला उसने उसमें रहने वालों को निकाल कर आरों और लोहे के हेंगों और कुलहाडियों से कटवाया और अमोनियों के सब नगरों के साथ भी दाउद ने वैसा ही किया तब दाउद सब लोगों समय तेरुशलिम को लौट गया इसके बाद गेजेर में पलिष्टियों के साथ युद्ध हुआ उस समय हुशाई सिबके इने सिपो को जो रापा की सं संतान था मार डाला और वे दब गए पलिष्टियों के साथ फिर युद्ध हुआ उसमें याईर के पुत्र एलहाना ने गती गुलयत के भाई लहमी को मार डाला जिसके बर्चे की छड जुलाहे की डोंगी के समान थी फिर गत में भी युद्ध हुआ और वहां एक बड़े डिल डोल का पुरुष था जो रापा की संतान था और उसके एक एक हाथ पाव में छेचे उंगलिया अर्थात सब मलाकर 24 उंगलिया थी जब उसने इसराइलियों को ललका रहा तब दाउद के भाई शीमा के पुत्र योनातान ने उसको मारा यही गत में रापा से उत्पन ह हुए थे और विदाउद और उसके सेवकों के हाथों माल डाले गए बज़त जहीदा 145 सद्ध्या 1-21 तक हे मेरे परमेश्वर हे राजा मैं तुझे सरा हूंगा और तेरे नाम को सदा सरवदा धन्य कहता रहूंगा प्रती दिन मैं तुझको धन्य कहा करूंगा और तेरे महानोर अरती स्थुति के योग्य है और उसकी बढ़ाई अगम है तेरे कामों की प्रशंसा और तेरे पराकरम के कामों का वर्नन पीड़ी पीड़ी होता चला जाएगा मैं तेरे एश्वरी की महिमा के प्रताप पर और तेरे भांती भांती के आश्च्री कर्मों पर धियान करूंगा लोग तेरे भायनक कामों की शक्ति की चर्चा करेंगे और मैं तेरे बड़े-बड़े कामों का वर्णन करूंगा लोग तेरी बड़ी बहलाई का स्मरण करके उसकी चर्चा करेंगे और तेरे धर्म का जैजेकार करेंगे यहवा अनुग्रकारी और दयालू विलम से क्रोध करने वाला औरती करुणा मैं है यहवा सबों के लिए भला है और उसकी दया उसकी सारी स्रिष्टी पर है है यहवा तेरी सारी स्रिष्टी तरह धन्यवात करेगी और तेरे भक्त लोग तुझे धन्य कहा करेंगे वे तेरे राज्य की महिमा की चर्चा करेंगे और तेर प्रबुता सब पीडियों तक बनी रहेगी यहवा सब गिरते हुऊ को संभालता है और सब जुके हुऊ को सीधा खड़ा करता है सबों की आंखे तेरी और लगी रहती है और तु उनको आहार समय पर देता है तु अपनी मुठी खोल कर सब प्राणियों को आहार सुत्रुप्त करता है यहवा अपनी सब गती में धर्मी और अपने सब कामों में करोणा मैं है जितने यहवा को पुकारते हैं अर्था जितने उसको सच्चाई से पुकारते हैं उन सबों की वह निकट रहता है वह अपने डरवयों की इच्छा पूरी करता है और उनकी दोहाई सुनकर उन उसके पवित्र नाम को सदा सरवधा धन्य कहते रहे